वेल डन गाइस, सो आज के वीडियो में हम आपको खास करके देंगे इस Grammar की नॉलेज में कि जो पर्सन होता है आखिर हम उसका यूज़ किस तरह से करेक्ट करते हैं। बहुत सारा आपने एग्ज़ाम दिया होगा, उस एग्ज़ाम में कुछ ऐसे क्वेश्चन आते हैं जहाँ पे तीनों पर्सन फर्स्ट सेकेंड और थर्ड पर्सन एक साथ आ जाते हैं, तो किस तरह से कौन सा पर्सन किस जगह पर रहेगा उसके बारे में इस वीडियो में हम बताएंगे। उसके पहले गाइस बताना चाहूँगा कि ये वीडियो बड़ी ही मेहनत से बनाए जाते हैं। अगर आप हमारे चैनल से थोड़ा सा भी बेनिफिट लेते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe करें, वीडियो को लाइक करें और फेसबुक वगैरह पर शेयर करें ताकि घर बैठे बैठे लोग, तमाम लोग इसके बारे में आसानी से लाभ उठा सकें। आइए शुरू करते हैं। इसमें गाइस दो फार्मूले होते हैं। फर्स्ट फार्मूला मैंने यहाँ पे दिया हुआ है, इसमें दो प्रकार के सेंटेंस भी आते हैं। पहला फार्मूला है कि यदि साधारण वाक्य में तीनों पर्सन का प्रयोग एक साथ होता है तो फार्मूला लगाएंगे हम टू थ्री एंड वन को, ठीक है ना। पहले नंबर पे टू वाला होना चाहिए, कहने का मतलब सेकंड पर्सन, दूसरे स्थान पर थ्री होना चाहिए, कहने का मतलब first person, sorry third person, and last में होना चाहिए आपका फर्स्ट पर्सन, राइट। और ये साधारण वाक्यों के लिए है, आप यहाँ पे एग्जाम्पल में देख सकते हैं, you, he and I study science, okay guys. ऐसे ही एक और सेंटेंस यहाँ पे दिया गया है जो थोड़ा सा आपको कंफ्यूज करेगा। देखिए, you, he and Raju go there, क्या ये करेक्ट है, मतलब इनकरेक्ट है या करेक्ट है? तो गाइज ये इनकरेक्ट है पूरा। करेक्ट क्या है, जो ब्लू पिन से मैंने टिक किया है वो करेक्ट है। तो हम इसमें नाउन जो है राजू है इसे पहले रखेंगे और प्रोनाउन ही जो है उसे हम बाद में रखेंगे, ऑलराइट। अब अगर यही चीज़ें दो पर्सन का एक साथ में प्रयोग हो तब क्या करेंगे, उसको देख लीजिए यहाँ पे। अगर दो पर्सन का एक साथ में प्रयोग हो गाइज तो इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले टू को रखेंगे फिर थ्री रखेंगे। कहने का मतलब यही फार्मूला अपनाएंगे जब भी अपनाएंगे साधारण वाक्यों में अगर पर्सन का एक साथ में प्रयोग होता है तो। जैसे you and he went to Agra, alright, you and Raju went to Agra, या फिर he and I study there. कहने का मतलब पहले यहाँ पे तीसरा और फिर फर्स्ट आ गया आपका। तो यही फार्मूला अपनाएंगे साधारण वाक्यों के लिए, राइट। अब हम नेक्स्ट आते हैं गाइज, इसमें तीनों पर्सन रहेंगे लेकिन सेंटेंस थोड़ा दूसरा प्रकार का होगा जिसमें पाप हो या भूल हो या कोई दोष के बारे में अर्थ प्रकट होता है तो उसमें हम इस फार्मूले को अपनाएंगे, राइट। फार्मूला नंबर ये दूसरा जो है आपका, ठीक है, बी वाले पॉइंट में। तो इसमें हम वन टू एंड थ्री के हिसाब से चलेंगे। जैसे I, you and he are guilty, okay, first person, second person and third person. और अगर दो पर्सन इसमें रहें तो भी हम यही फार्मूला अपनाएंगे गाइज, बिल्कुल आसानी से आप समझ सकते हैं। जैसे I and you are criminals या फिर you and Raju are guilty, okay. तो ये आसानी से आप समझ सकते हैं।
गाइस बिल्कुल आसानी से समझ सकते हैं आप, पूरे के पूरे को एक साथ में आप देख सकते हैं। दो ही प्रकार का सेंटेंस होता है इसमें, एक साधारण वाक्य, साधारण वाक्य अगर आता है तो इसमें फार्मूला टू थ्री वन को अपनाएंगे, और एक आपका आता है थोड़ा डिफरेंट वाक्य जिसमें पाप, भूल या दोष हो, तो उसमें हम फार्मूला वन टू थ्री को अपनाएंगे और आसानी से अपने प्रोनाउन को बिल्कुल करेक्ट जगहों पे रख सकते हैं। ऑलराइट, तो ये है गाइस आज का वीडियो जिसके द्वारा आपने इन चीज़ों को समझा। और वीडियो से यदि आपको ज़रा सा भी लाभ मिल रहा है तो प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर Subscribe करें ताकि यह वीडियो और के यहाँ शेयर हो सके और आपको डेली जो है वीडियो आसानी से मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ खास चीज़ों को लेकर गाइस, तब तक के लिए thank you, have a nice day, bye bye.